स्वी उडिया बावाजी ने इशारा किया कि मौन रहने से वानी के अपराद से बचा जा सकता है उपासक को जो शत्मार्ग पर चलने वाला है बाणी पर विशेश द्यान देना चाहिए क्योंकि वाचालता दूसरे की गुण दोस का वर्णन ये हमारे भजन को बाधित कर देता है अधिकतर साधक से अपराद वानी के द्वारा बनते हैं वो किसी की निंदा कर देता है किसी वैश्नों में दोस दर्शन कर लेता है और उसका वानी के द्वारा वर्णन करता है अपराद बन जाते हैं जिनको हम अपराद मानते नहीं इसले इशारा कि आप जिपादूरिया भावाने की पणडी जी मौन से बानी के अपराद से बचा जा सकता है एक वैर। पुझिपादुडिया वावा ने कहा कि जब तक साधक को भगवत साक्षात कारणा हो जाए तो पुरुष शाधक का आकरशन स्वभाविक इस्त्री शरीर पर होता है यह बहुत बड़ा आकरशन है जैसे जड़ चेतन की गरंथी ना बंधने पर भी बंधी हुई है यद्यपिम्रशा छूटति कठी नहीं ऐसे ही इस्त्री दर्शन इस्त्री शंभाशन इस्त्री शहवास यह जीव की अविद्या की ऐसी मोटी गरंथी जड़ चेतन गरंथी के ऊपर बंधी हुई है कि जब तक किसे नहीं खूलेगा तब तक वह जान ही नहीं पाएगा कि जड़ चेतन की गरंथी क्या है यह चिजड़ क्या है चेतन जड़ का क्या संबंध है यह क्या बंधन है इसलिए महापुर्षों ने जो इस्त्री शरीर शादख हैं पुरुष शरी शादbahn